टीम इंडिया के स्टार विकेट कीपर बले बाज इशान किशन काफी स्टाइलिश हैं। उन्होंने हाल ही में अपने इंस्टिक्राम अकाउंट पर एक फोटो शेर कर इंटरनेट पर तहल कमचा दिया। बता दे कि टीम इंडिया इस वक्त आयरलें दोरे पर है जहां वो तीन मेचों की T20 सीरीज खेलेगी। इस सीरीज में यूवा बलेबाज इशान किशन को आराम दिया गया है। इस बीच उन्होंने अपने नए हैर स्टाइल की तस्वीर शेर कर सुर्खियां बतूर ली। उनका ये नया लुक देख फैन्स को MS धूनी की याद आ गई। इशान किशन के इस लुक पर सोशोल मीडिय यूजर्स लगातार कमेंट्स के जरीए अपनी दिल्चस्प प्रतिक्रिया भी देते हुए नजर आ रहे हैं। उनका ये नया हैर स्टाइल इस समय काफी वाइरिल हो रहा है। दरसल आयलेंड के खिलाफ तीन मैचकी T20 सीरीज के लिए इशान किशन को रेस्ट दिया गया है। इस दोरान वो अपनी छुट्यों को इंजोई कर रहे हैं। इसे बीच वो एक नए लुक में नजर आए। बता दे कि सेलिबरिटी हेर ड्रेसर आलिम हकीम ने इशान किशन के बाल का नया स्टाइल किया है। इशान ने पोस्ट शेर करते हुए कैप्शन में आलिम हकीम को नंबर वन कहा है। वही हातिक पांज्या ने इशान के पोस्ट पर आग वाले मोजी कमेंड किया है। इशान किशन का नया लुक देखकर फैंस को MS धोनी की याद आ गई क्योंकि इशान ने माही का हैरस्टाइल कॉपी किया है धोनी ने IPL 2021 से पहले यही हैरस्टाइल बनवाया हुआ था ज़रान फैंस इशान के नई लुक पर जम कर मज़िले रहे हैं बता दे कि 30 अगत्ष से एशिया कप का आगास हो रहा है इशान किशन भी इस टूर्णामेन में खेलते नजर आ सकते हैं आपको बता दे कि एशिया कप के लिए भारत में अबी तक टीम का एलान नहीं किया है हो सकता है इशान किशन टीम में बैक अप ओपनर के तौर पर अश्या कप की टीम में चुने जा सकते हैं इशान के पक्ष में कई सारी चीज़े जा सकती हैं सबसे पहली बात तो यह है कि वो वाएँ हाथ के बल्ले बास है और टीम को टॉप और में ऐसे बाय हाथ के बलेबास की जरूरत भी है और दूसरी बात ही है कि उनका नाचुरल अंदास है अटेकिंग क्रिकेट खेलना अब ये देखना वाकई बड़ा दिल्चस्प होगा कि उन्हें एशिया कप में भारत की टीम में चुना जाता है या फिर नहीं आप भी इस पर अपने व्यूस कमेंट सेक्शन में जरूर शेर कीजेगा तो आज के लिए बस इतना ही देश दुनिया की छोटी और बड़ी तमाम खबरों की जानकारी के लिए जड़े रहे हमारे साथ न्यूस नेशन और एनन स्पोर्ट्स पर